Hello everybody, welcome back to my channel BEGIN WITH Niraj। और बेटा आपके जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रही हूँ ना, जितने भी अब तक मैंने करा दिए हैं ये सारे क्वेश्चंस, आपको मल्टीपल टाइम्स उनको रिवीजन करना है, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन अब तक हो चुके हैं PHYSICS, CHEMISTRY, BIO के, तो आपको क्या करना है, मल्टीपल टाइम इनका रिवीजन करना है। बस इतना सारा काम दिया है मैंने आपको, तो वो आप प्लीज़ कर लें। जितनी बार आप इसे रिपीट करोगे उतनी बार आपको ये सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। और अगर इनमें से क्वेश्चंस आ भी जाते हैं आपको, तो आप ना उन्हें गलत नहीं करके आओगे। सबसे मेन बात ये है, क्योंकि हमें अगर इन इन क्वेश्चंस में से क्वेश्चंस आपको आ गए तो आपको वो गलत नहीं करने हैं, वो हंड्रेड परसेंट आपको सही करने ही करने हैं, ठीक है। बाकी आपके कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो कुछ न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं, मतलब, अ, जो न्यूमेरिकल, हाँ न्यूमेरिकल बेस्ड होते हैं, जो आपके फार्मूला बेस्ड होते हैं, तो वो क्वेश्चंस भी हम कर लेंगे जल्दी से। जो मैं अभी सीरीज़ लाने वाली हूँ एक न्यू चैप्टर वाइज सीरीज़, तो उसमें हम सारे क्वेश्चंस जो होंगे वो थियरी के नहीं कराएंगे, हम सिर्फ कराएंगे किसके, एक दो थियरी के होंगे या फिर मतलब मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस होंगे वो आपके न्यूमेरिकल बेस्ड होंगे, जिससे कि आपके न्यूमेरिकल भी अच्छे हो जाएँ, आपका कैलकुलेशन पोर्शन है वो भी अच्छा हो जाए, ठीक है। तो ऐसे हम कराने वाले हैं। अब आपका बता दूं मैं, ये हैशटैग डे है आपका 22, ठीक है, तो आपको याद रखना है ये हैशटैग डे 22 है। चलो बहुत बकवास कर ली हमने, आप लोग कैसे हो मुझे बताना। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लिए, तो velocity of light is maximum in, तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, तो आपको याद रखना है। तो ये क्वेश्चन है आपका वैक्यूम, इसका आंसर क्या हो जाएगा, वैक्यूम, आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टोटल इंटरनल जो रिफ्लेक्शन होता है takes place when light travels from, जो टोटल रिफ्लेक्शन होता है internal reflection takes place when light travel, कहाँ से ट्रेवल करती है लाइट जब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, तो वो होता है वाटर टू एयर। अगर आपको ऐसे ना ऑप्शन दे तो आप बोल देना कि डेंसर टू रेयर, यहाँ पे ऑप्शन आपको वो डेंसर टू रेयर भी डाल सकता है, डेंसर टू रेयर, ठीक है, ऐसे भी आपसे ऑप्शन पूछ सकता है। डेंसर क्या है, वाटर है, और एयर आपका क्या है, रेयर मीडियम है, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन कि जो क्रिटिकल एंगल होता है of light passing from glass to air is minimum for, तो वो किसके लिए होता है, वो होता है आपका वॉयलेट लाइट के लिए, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a plane glass slab is kept over various colour letters, the letter which appears least rays is, तो वो किसके लिए होता है, वो होता है आपका रेड लाइट के लिए। क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि एक प्लेन ग्लास स्लैब है, केप्ट करते हैं मतलब उसको रखते हैं ओवर वेरियस कलर्ड लेटर के ऊपर, the letter which appear least rays, कौन से लेटर में से, कौन से लेटर की जो रेज होंगी वो लीस्ट होंगी, तो वो होंगी आपकी रेड लाइट की। फाइव देखिए, blue colour of the sky is due to phenomena of, जो ब्लू कलर ऑफ स्काई होता है किस वजह से हमें ब्लू कलर दिखता है, किसका, स्काई का, तो वो होता है आपका स्कैटरिंग की वजह से हमें ब्लू कलर दिखता है स्काई का। फिर देखिए स्काई अपीयर्स ब्लू because, देखो स्काई ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं, तो इन तीनों क्वेश्चंस पे आप ध्यान देना, ठीक है। अब कह रहा था स्काई अपीयर्स ब्लू because, क्यों? क्योंकि जो ब्लू लाइट होती है वो मोस्ट स्कैटर्ड होती है, तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, आपको याद रखना है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन बोल रहे हैं आपसे, एट सनराइज और sunset the sun looks more red than at mid day because. तो एट सनराइज मतलब सनराइज का मतलब जैसे हम सूरज उगते हुए सूरज को देखते हैं वो, और सनसेट जब हमने डूबते हुए सूरज को देखते हैं तो हमारा जो सूरज होता है वो मोर रेड होता है मिड डे के अकॉर्डिंग। मिड डे जैसे आप देखोगे बारह बजे ट्वेल्व पी एम तो आपको उतना रेड नहीं दिखेगा सन हमारा, लेकिन जब उगता है और डूबता है तो हमारा सूरज होता है वो कैसा दिखता है, बहुत ज़्यादा रेड कलर का दिखता है। तो वो किस वजह से दिखता है वो आपको बताना है, तो वो सिर्फ होता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से वो आपको दिखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेनबो जो होता है आर फॉर्म्ड बाय, रेनबो किस वजह से बनता है, तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार ये रिपीट हो चुका है, तो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the final image produced by a simple microscope is, तो कह रहे हैं कि जो फाइनल इमेज बनती है सिंपल माइक्रोस्कोप से वो कैसी बनती है, तो वर्चुअल और इरेक्ट बनती है, तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इमेजिनरी और इरेक्ट हो तो वो भी सही होगा। Next question, reflecting telescope utilise, क्या यूटिलाइज करता है, तो वो एक कॉन्केव मिरर को यूटिलाइज कर रहा होता है। फिर देखिए, when the left, when the length of microscope tube is increase the magnifying power कितनी हो, क्या होगी, इंक्रीज हो जाती है। जब हम लेंथ बढ़ा देते हैं किसकी, माइक्रोस्कोप ट्यूब की, तो मैग्नीफाइंग जो पावर होती है वो क्या हो जाती है, ऑल्सो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोल रहे हैं diffusion of light in the atmosphere takes place due to, तो डिफ्यूजन जो हो रहा होता है लाइट का एटमॉस्फेयर में किसकी वजह से हो रहा होता है, तो वो हो रहा होता है आपका डस्ट पार्टिकल की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन बोल रहे हैं which of the following types of light are strongly absorbed by plants, इनमें से कौन सी लाइट है जो स्ट्रांगली एब्जॉर्ब्ड होती है बाई प्लांट्स के द्वारा, तो वो होती है आपकी ब्लू एंड रेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिलेंड्रिकल लेंसेज होते हैं is use by a person suffering from, तो जो सिलेंड्रिकल लेंसेज होते हैं वो एस्टिग्मेटिज्म में यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the power of lens is to the focal length आपको बतानी है, इसका ऑप्शन आपको बताना है। फिफ्टीन डैश जो भी आपका आंसर हो एक्स वाई जी, ठीक है, आपको बताना है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why is red light employed for danger signals, तो आपको बताना है डेंजर सिग्नल्स में जो लाइट होती है रेड वो क्यों रखी जाती है। जैसे डेंजर का साइन आपने देखा होगा तो उसमें लाइट रेड रखते हैं, क्यों रखते हैं आपको ये बताना है। तो इसलिए रखते हैं क्योंकि जो आपकी <clears throat> लाइट होती है रेड लाइट वो स्कैटर्ड लीस्ट स्कैटर्ड होती है। फिर देखिए next question, whose experiment proved that the speed of light was always the same, तो वो थे हमारे कौन से थे बताइए, ये आपके मिल्सन और मार लीजिए, आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोल रहे हैं आपसे how many images can a man see if the stands between two plane mirrors inclined at an angle of 60 degree. तो आपको हाउ मेनी इमेज पूछी है, तो इसका एक फॉर्मूला होता है बेटा, number of image, number of image equals to 360 upon theta minus one, ठीक है। तो यहाँ पे हम 360 रखेंगे और थीटा नीचे 60 है हमारा, बाकी माइनस वन है। तो जब हम करेंगे इसको तो ये 6 टाइम्स जाएगा और माइनस वन हो जाएगा, तो 5 आपका आंसर आ रहा है, आपका 5 आंसर सही हो जाएगा, 5 इमेजेस बनेंगी, ठीक है। फिर देखिए 19 क्वेश्चन, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following phenomena can not be attributed to the reflection, refraction of light. तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका रेड शिफ्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, last but not the least, to an observer on the lunar surface during the day time the sky will appears to be. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ब्लैक हो जाएगा। अब कह रहा है जो एक ल्यूमिनस सरफेस होती है, ऑब्जर्वर वहाँ पे क्या है, खड़ा हुआ है ड्यूरिंग अ डे टाइम, ठीक है, तो उसको जो स्काई है वो कैसा दिख रहा है वो आपसे पूछ रहा है, तो वो आपको ब्लैक कलर का दिखेगा उस ऑब्जर्वर को। Thank you so much for watching, my take care. और आपको जो भी क्वेरी हो आप मुझसे पूछ सकते हो, आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी भी ले सकते हो, जिसका नाम जो मेरा चैनल का नाम है वही मेरे इंस्टाग्राम आईडी का नाम है BEGIN WITH Niraj। तो वहाँ पे आप पर्सनली मेरे से कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो, और अगर आपको नहीं पर्सनली पूछना है तो आप कमेंट में उसमें कमेंट कर दो, मैं हर किसी के कमेंट रीड करती हूँ और लाइक भी देती हूँ, और बाकी जो भी होगा मैं आपको बता दूँगी, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी मैं आपको सॉर्ट आउट कर दूँगी। एक और बात मैं कहूँगी लास्ट में कि आप लोग ना टेलीग्राम पे बहुत क्वेश्चंस गलत करते हो, जो भी क्वेश्चंस मैं पोस्ट करती हूँ उन क्वेश्चंस को पोल्स में, जो मैं पोल डाल रही हूँ अभी टेलीग्राम पे, तो आप इतने सारे क्वेश्चंस को गलत करते हो, क्यों गलत करते हो? इतने ईजी ईजी क्वेश्चंस होते हैं, उनमें भी आप गलत क्वेश्चंस करते हो, उनकी गलत परसेंटेज ज़्यादा होती है और जो सही होते हैं उनका बहुत कम होता है परसेंटेज। तो ऐसा मत करो ना, आपका एग्ज़ाम आने वाला है, 2-3 महीने बचे हुए हैं, कितना, मार्च अप्रैल और मई, हाँ 3 महीने भी नहीं है अभी। अब लोग इतनी गलती मत करो ना, तैयारी करो अच्छे से, दोबारा से रिपीट करो उन क्वेश्चंस को, ठीक है। Bye, take care.